नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। भारतीय राजनीति में अक्सर ये सवाल उठता है कि Narendra Modi के बाद देश की जनता प्रधानमंत्री के रूप में किसे देखना चाहती है। हाल ही में हुए एक सर्वे में पता चला है कि Uttar Pradesh के वर्तमान मुख्यमंत्री yogi adityanath इसके लिए उनकी पहली पसंद है। हालांकि अभी भी ज्यादातर लोगों का यही मानना है कि अगली बार भी पीएम मोदी ही बने। जनवरी 2021 में 10 दिन चले इस सर्वे में लोगों ने कहा है कि वो Narendra Modi के बाद yogi adityanath को अगले प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। 12,232 लोगों में किए गए इस सर्वे में 67% ग्रामीण और 33% शहरी जनसंख्या को शामिल किया गया था। सर्वे के मुताबिक 38% लोग चाहते हैं कि Narendra Modi ही अगले प्रधानमंत्री बने। वहीं 10% लोग ऐसे भी हैं जो yogi adityanath को देश की बागडोर संभालते हुए देखना चाहते हैं। वहीं 8% लोग केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को प्रधानमंत्री का पद सुशोभित करते हुए देखना पसंद करेंगे। कुल मिलाकर लगभग आधी जनता इन तीनों भाजपा नेताओं के पक्ष में फैसला देते हुए दिख रही है। दूसरी पार्टियों के नेताओं के पक्ष में काफी कम लोगों ने राय दी। लोगों का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी में Amit Shah की धमक बढ़ रही है। 30% लोगों ने कहा है कि वो पार्टी में Narendra Modi का स्थान ले सकते हैं। यहाँ भी yogi adityanath का दबदबा कायम है। 21% लोग मानते हैं कि पार्टी में भी पीएम मोदी का स्थान सीएम योगी ही ले सकते हैं। Rahul Gandhi एक बार फिर से नकार दिए गए हैं क्योंकि मात्र 7% लोग ही उन्हें बतौर प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। 3% लोगों ने Rajnath Singh के नाम पर मुहर लगाई। वहीं मायावती, अखिलेश यादव, शरद पवार, उद्धव ठाकरे, नीतीश कुमार और नितिन गडकरी मात्र 2-2% लोगों की ही पसंद बन पाए। इन सबके बीच 3% लोग Priyanka Gandhi, 4% Sonia Gandhi, 4% Mamata Banerjee और 5% Arvind Kejriwal को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते हैं। इस सर्वे के बाद सीएम योगी की लोकप्रियता आसमान छूती दिख रही है। जहां तक बात देश के मुख्यमंत्रियों की है तो Uttar Pradesh के सीएम yogi adityanath तीसरी बार देश के सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री चुने गए हैं। Mamata Banerjee इस सर्वे में खिसक कर चौथे पायदान पर आ गई हैं। उनसे ऊपर आंध्र प्रदेश के सीएम वाईएस जगनमोहन रेड्डी और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal हैं। yogi adityanath को इस सर्वे में 24% वोट मिले हैं। Arvind Kejriwal के हिस्से 15% वोट आए। जगनमोहन रेड्डी को 11% और Mamata Banerjee को सिर्फ 9% वोट मिले हैं। गौरतलब है कि 2017 में मुख्यमंत्री पद के लिए yogi adityanath के नाम का ऐलान होने के बाद कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये कहा गया कि उनका चयन आश्चर्यजनक था।
लेकिन इसके उलट पीएम Narendra Modi और बीजेपी अध्यक्ष Amit Shah की नजरों में गोरखनाथ मंदिर के महंत आदित्यनाथ हमेशा ही एक दमदार दावेदार थे। इस निर्णय में आरएसएस का बहुत कम लेना देना रहा। योगी के चयन के पीछे उनकी लोकप्रियता, राजनीतिक दबदबा, विभिन्न जातियों में उनकी अपील और चुनाव में उनकी ओर से दिखाए गए संयम का बड़ा योगदान रहा। दरअसल यूपी में चुनाव प्रचार शुरू होने के कई महीनों पहले शाह ने होम मिनिस्टर Rajnath Singh से पूछा था कि क्या वो बीजेपी के सीएम कैंडिडेट बनना चाहते हैं। शाह ने उस वक्त कहा था कि इसके लिए केवल दो नाम सामने हैं, एक तो सिंह का और दूसरा योगी का। उस वक्त सिंह ने खुद सीएम कैंडिडेट बनने से इनकार कर दिया था और ये दलील भी दी थी कि पार्टी को किसी को आगे किए बिना ये चुनाव लड़ना चाहिए। वो बातचीत इस बात का शुरुआती सबूत है कि सीएम पद के लिए योगी के नाम पर किस गंभीरता से विचार हो रहा था। बीजेपी की टॉप लीडरशिप के पास इसके पक्ष में डेटा भी था। यूपी में बीजेपी की ओर से कराए गए हर सर्वे में आदित्यनाथ सीएम कैंडिडेट की रेस में वोटरों के बीच Rajnath Singh से एक पॉइंट ही पीछे रहे। वहीं बीजेपी समर्थकों के बीच दोनों बराबरी पर रहे। इन सर्वेक्षणों और यूपी प्रशासन में लौटने के बारे में सिंह की अनिच्छा ने योगी को वोटरों का फाइनल फैसला आने के पहले ही सीएम पद के लिए मजबूत दावेदार बना दिया था। स्टार प्रचारक के रूप में योगी के कद ने भी उनका मामला मजबूत बनाया। पूर्वी उत्तर प्रदेश के अपने प्रभाव वाले इलाके में असंतोष पर काबू पाने में योगी ने बहुत संयम दिखाया। इस राजनीतिक चुनौती से निपटने के योगी के तरीके ने इस टॉप पद के लिए उन्हें मजबूत कैंडिडेट बना दिया। बीजेपी के टिकट वितरण से जुड़ी ज्यादातर दिक्कतें यूपी में सातवें चरण के मतदान से जुड़ी थी। कई बागी उम्मीदवार लड़ रहे थे, लेकिन योगी ने गोरखपुर में कड़ी मेहनत की और डोर टू डोर कैंपेनिंग भी की। उन्होंने सभी बागियों की हार पक्की कर दी। इलेक्शन में योगी जितनी चुनौतियां किसी नेता ने नहीं झेली। आदित्यनाथ पर मोदी और शाह के भरोसे का पता इस बात से भी चलता है कि उन्होंने उन रिपोर्ट्स को तवज्जो नहीं दी थी जिनमें कहा गया था कि कुछ असंतुष्ट नेताओं के पीछे योगी हैं। किसी ने भी योगी से जवाब नहीं मांगा। बीजेपी के कुछ नेताओं को लगा था कि पूर्वांचल में योगी की वजह से पार्टी को दिक्कत हो सकती है, लेकिन मोदी और शाह को ऐसा नहीं लगा था। गौरतलब है कि 2014 के प्रचार के दौरान शाह ने योगी की तारीफ की थी। 2014 के चुनाव के दौरान कुछ दिनों के लिए पार्टी अध्यक्ष गोरखपुर मठ में ठहरे थे। वो आदित्यनाथ की अनुशासित जीवन शैली, अपने लोगों के बारे में उनकी चिंता, उनकी साफगोई और इतिहास के उनके ज्ञान से बहुत प्रभावित हुए थे। हालाँकि प्रचार में योगी का योगदान सबसे अहम बात रही। अगर कार्यकर्ताओं के बीच योगी की लोकप्रियता को लेकर कोई शक रहा हो तो गोरखपुर में Amit Shah के रोड शो से वो भी दूर हो गया था। कई वरिष्ठ बीजेपी नेताओं ने कहा था कि Rajnath Singh के सिवा सिर्फ योगी ऐसे बीजेपी प्रचारक थे जिन्हें 2014 में यूपी में मोदी के प्रचार के दौरान प्रदेश में हर जगह भाषण देने को कहा गया था। ये बात भी सामने आई थी कि पीएम और आदित्यनाथ के संबंध बहुत मजबूत हैं। योगी पर शाह का विश्वास इतना ज्यादा मजबूत था कि जब 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले यूपी में विधानसभा के उपचुनाव में बीजेपी का लचर प्रदर्शन सामने आया तो शाह ने योगी पर दोष नहीं डाला था, जो उपचुनाव के इंचार्ज थे। टॉप पोस्ट के लिए योगी के दावे में एक और अहम बात विभिन्न जातियों के लोगों के बीच उनकी अपील रही। आदित्यनाथ के पक्ष में जाने वाला एक कारण ये भी रहा कि वो एक संन्यासी थे और इस तरह वो जाति की बात से ऊपर थे। गोरखनाथ पीठ के अनुयायियों में मुख्य तौर पर पिछड़ी जातियों के लोग खासतौर से यादव हैं, लेकिन दूसरे जातिगत समुदाय में भी उनकी पैठ बनी हुई है। पूर्वांचल इलाके से बीजेपी में किसी दमदार ब्राह्मण नेता के ना होने से भी योगी का दावा मजबूत हुआ, क्योंकि यूपी में संख्या में ठाकुरों से ज्यादा रहने वाले ब्राह्मणों ने आदित्यनाथ को सपोर्ट किया। अपर कास्ट उनके साथ रही और उनके अनुयायियों में मुख्यतः पिछड़ी जातियों के लोग रहे। एक तरह से Rajnath Singh और मनोज सिन्हा या केशव प्रसाद मौर्य से उलट आदित्यनाथ की अपील बड़ी रही। योगी के चयन में आरएसएस की भूमिका ना के बराबर थी। संघ की पसंद तो Rajnath Singh थे। यूपी में बीजेपी की सफलता में आरएसएस की भूमिका सीमित थी और संघ पार्टी पर दबाव डालने की स्थिति में नहीं था। आरएसएस के आंतरिक सर्वेक्षणों में बीजेपी को मामूली तौर पर बहुमत मिलने का अनुमान जताया गया था। योगी आदित्यनाथ आए दिन सुर्खियों में रहा करते हैं। उनको अपने कड़े तेवर दिखाने हो या फिर सख्त फैसले लेने हो, वो देरी करना तो जानते ही नहीं है। वो कहते हैं ना, ऑन द स्पॉट फैसला, जी हाँ, वही करते हैं Uttar Pradesh के मुखिया yogi adityanath। याद कीजिए, लव जिहाद पर बहस छिड़ी थी मध्य प्रदेश में। उधर बहसा बहसी ही जारी थी कि इधर yogi adityanath ने कैबिनेट में लव जिहाद को लेकर कानून भी बना दिया था। yogi adityanath की इस तेजी और मुस्तैदी पर खूब चर्चाएं हुई थी। विकास दुबे वाला मामला भी याद होगा, हाथरस गैंगरेप वाला मामला भी, सीबीआई को जांच सौंपना हो या फिर Uttar Pradesh पुलिस से काम लेना हो, yogi adityanath हर मामले में अव्वल हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जिस दिन गुजरात में सरदार पटेल की सबसे बड़ी मूर्ति का उद्घाटन किया था, उसी दिन yogi adityanath ने दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति भगवान श्री राम जी की अयोध्या में बनवाए जाने का वायदा भी कर डाला था। शहरों का नाम बदलना हो या फिर अपराधियों के घर बुलडोजर चला उसे नेस्तनाबूद कर देना हो, yogi adityanath एक झटके में फैसला करते नजर आते हैं। हालांकि उनके कुछ फैसलों पर विपक्ष उंगली जरूर उठाता है, लेकिन उनके काम करने के तरीके से लगभग सभी राज्यों के मुख्यमंत्री प्रभावित नजर आते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।